Hey guys, welcome back to Discovering Nearby. I am Sanket Kashyap और आज मैं बात करने जा रहा हूं iPad के sizes के बारे में। सो बेसिकली iPad Pro जो आते हैं या iPad Air भी आते हैं वो दो sizes में आते हैं, eleven inches और thirteen inches। तो मैं जो पहले यूज कर रहा था वो eleven inches का यूज कर रहा था और अब मैं thirteen inch का यूज कर रहा हूं। तो लोगों में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है, क्या हम अपने तीस हजार बचा के eleven ले लें या thirteen ले लें, ज्यादा मजा आएगा। तो उसके बारे में ये वीडियो है। तो मैं ऑलरेडी इन दोनों के रिव्यू पोस्ट कर चुका हूँ, तो एक बार चेक कर लेना। मतलब initial review, unboxing, accessories related video मौजूद है। आज हम sizes से रिलेटेड बात करेंगे और जब eleven inch के लिए रेफरेंस ले रहा हूं वो ले रहा हूं iPad Pro M one, जो मैं काफी सालों से यूज कर रहा हूं। जो लेटेस्ट M four का साइज है वो ऑलमोस्ट सिमिलर है जो iPad Pro M one था या M to था, तो इसलिए मैं रेफरेंस के लिए iPad Pro M one ले रहा हूं eleven inches के लिए। तो पहले बता दूं ये वीडियो कहीं से भी स्पॉन्सर्ड नहीं है, क्योंकि एप्पल तो कभी स्पॉन्सर करता ही नहीं और इस वीडियो का स्पॉन्सर करने को तुक भी नहीं बैठता, क्योंकि एप्पल तो चाहेगा उनके दोनों डिवाइसेस अच्छे से बिके। साथ साथ आपको इस तरह की प्रॉब्लम सॉल्विंग हेल्पफुल वीडियो देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करते जरूर जाना, वीडियो को लाइक कर देना ताकि मुझे पता चले आपको इस तरह की वीडियोस देखना पसंद है और मैं अच्छी अच्छी वीडियोस बनाता जाऊं। तो iPad से रिलेटेड सबसे ज्यादा डाउट sizes के रिगार्डिंग ही था। अब thirteen inches eleven inches में आपको कोई भी बड़ा डिफरेंस देखने में नहीं मिलता, तो इसकी वजह से ये काफी ज्यादा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है, मतलब काफी ज्यादा एक टफ क्वेश्चन हो जाता है कौन सा चूज करें। क्योंकि इनिशियली क्या होता था, जो eleven inch iPad pro आता था और ट्वेल्व पॉइंट नाइन इंचेस आता था, तो उसमें डिस्प्ले का फर्क था कि उसमें रेटिना डिस्प्ले आती थी और उसमें मिनी एल ई डी थी, लेकिन अब तो वो भी डिफरेंस खत्म हो गया। तो ओवरऑल ये सेम ही है, लगभग स्पीकर की वॉल्यूम इनकी सेम ही है, स्क्रीन की क्वालिटी भी सेम ही है, बिल्ड क्वालिटी भी सेम है, तो कोई भी मेजर डिफरेंस आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। अगर मैं वैसे बात करूं, सिर्फ और सिर्फ यूजर Experience दोनों का अलग अलग है और मेरे हिसाब से दोनों में से आप वैसे कोई भी चूज कर लोगे तो कोई भी दिक्कत नहीं है। आप इन दोनों की साइज को कंपेयर करोगे तो eleven से thirteen inches, दो इंचेस का फर्क छोटा लगता है पेपर्स पे, लेकिन एक्चुअली में इनमें काफी डिफरेंस है। अब मैं यूजर Experience की बात करूं, होल्ड करने की बात करूं, तो जो thirteen inch है वो काफी पतला कर दिया है, जिसकी वजह से ये लाइट वेट हो जाता है और ये तो हैंडी है ही। तो मैं डिटेल में तो इनके बारे में बात करूंगा ही, लेकिन एक शॉर्ट फॉर्म में आपको अगर मैं इनिशियली बता दूं कि कौन सा चूज करना चाहिए, तो देखिए, अगर आप एक गेमर हैं, बहुत ज्यादा ट्रैवल करते हैं और आपको मीडिया एंजॉय करने के लिए चाहिए और आपके पास बजट भी एक लाख के अंडर ही है, तो मेरे हिसाब से आप eleven inches के लिए जाएं। ये one of the best devices है, चाहे आप नोट टेकिंग लेना चाहे, पोर्टेबिलिटी इसके अंदर बहुत बढ़िया प्लस फैक्टर है। साथ ही साथ इस पे आप लंबे टाइम तक गेमिंग कर सकते हो और अपने तीस हजार बचा के आप और एसेसरीज में इन्वेस्ट कर सकते हो, तो जिसकी वजह से ये काफी बढ़िया है। और मैं पिछले पांच छह साल से eleven inches यूज कर रहा हूं, तो मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आई है। लेकिन अगर आप वीडियो एडिटिंग के लिए देख रहे हो, अच्छी बैटरी लाइफ चाहिए और एक अलग ही Experience चाहिए, तो मेरे हिसाब से आपको thirteen के लिए जाना चाहिए। और ये पोर्टेबल है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो इन दोनों में से आप वैसे कोई भी चूज कर लोगे तो कोई भी दिक्कत नहीं है। और आपका अभी से डिसाइड हो गया है कि कौन सा चूज करना चाहिए, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जाकर खरीद लेना, क्योंकि अनस्पॉन्सर्ड वीडियो है। मेरा फायदा तभी होगा अगर आप दिए गए लिंक से खरीदेंगे। तो अब इनके डिटेल में बात करते हैं जो मैंने Experience किया है। तो देखिए, eleven inches काफी बढ़िया है, जैसे मैंने शुरुआत में बता दिया गेमिंग के लिए इसके ऊपर बहुत बढ़िया गेमिंग आप कर सकते हो, क्योंकि ये होल्ड करने में काफी ज्यादा आसान रहता है। इसका साइज बिल्कुल अप्रोप्रिएट है और मेरे हिसाब से कंट्रोल्स वगैरह करने में, मतलब कंट्रोल्स वगैरह भी काफी हैंडी रहते हैं और मेरे हिसाब से one of the best device है अगर आप गेमिंग के लिए सोच रहे हो। साथ ही साथ जैसे मैंने बताया पोर्टेबिलिटी, क्योंकि आप इसे काफी दूर दूर तक कैरी कर सकते हो as compare to thirteen inches. जो थर्टीन इंचेस है थोड़ा तो बड़ा है ही, उसके लिए आपको एक बड़ा बैग चाहिए, ये फिर भी बहुत बढ़िया है। मैं कहता हूं कि one of the best portable device है ये, जो इतनी पावर के साथ आता है, मतलब जिसके अंदर आपको प्रोसेसर इतना बढ़िया देखने को मिलेगा, मतलब एम टू देखने को, एम फोर देखने को मिलेगा, जो कि काफी गजब का है। और वीडियो एडिटिंग अगर आप इस पर करना चाहते हैं तो उसमें भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। जैसे मैंने बताया, मैं पिछले तीन चार साल से इसी पे ही एडिटिंग कर रहा हूं और कोई भी दिक्कत नहीं आई है मुझे, और वन ऑफ the best चीज मुझे इसकी लगती है। और मीडिया एंजॉय करना चाहते हो तो उसके लिए भी काफी गजब की चीज है। मेरे हिसाब से इस पे मीडिया देखने, मतलब वीडियोस वगैरह देखने में ठीक ठाक मजा आ जाता है। लेकिन अगर आप एक अल्टीमेट Experience चाहते हो, मतलब मैजिक कीबोर्ड यूज करके अच्छा सा एक पीसी वाला फील चाहते हो, तो थर्टीन इंच उसमें बेटर है। साथ ही साथ इसकी बैटरी लाइफ भी मैंने देखा इलेवन से बेटर है और इसके ऊपर मीडिया कंज्यूम करने का, कुछ ए आर के एप्लीकेशंस देखने का मजा अपना ही है। और वीडियो एडिटिंग में भी मुझे लगता है ये आई पे कम स्टैंड रहता है। और वीडियो एडिटिंग में ये चीज एक है ही कि चाहे आप कुछ भी देख लीजिए, चाहे उनके प्रो भी देख लीजिए, सिक्सटीन इंचेस तक आते हैं। अगर मैं मैकबुक प्रो की बात करूं, जितनी ज्यादा बड़ी स्क्रीन होती है उतना ज्यादा एडिटिंग में आपको मदद मिलती है। अगर आप एक रिमोट को जोड़ के iPad के साथ गेमिंग करना चाहते हैं, लैपटॉप की तरह से यूज करना चाहते हैं, तो थर्टीन इंच ज्यादा बेटर है। इसको आप कीबोर्ड के साथ करोगे लैपटॉप की तरह फील देगा। लेकिन अगर आप इलेवन इंच की बात करते हो तो इलेवन इंचेस में ये होता है कि ये छोटी स्क्रीन होने की वजह से अगर आप इसे कीबोर्ड से अटैच करोगे तो डिस्टेंस आपका बढ़ जाता है, तो वो इतना ज्यादा कन्वीनियंट नहीं लगता। और थर्टीन इंच में एक गजब की चीज है जिसके बारे में ज्यादा लोग बात नहीं करते कि ये ज्यादा प्रीमियम फील होता है और ज्यादा महंगा फील होता है। मतलब अगर आप इलेवन इंचेस वाला ले रहे हो जो लाख रुपए के करीब पड़ेगा, वो फिर भी लाख रुपए का नहीं लगता, लेकिन अगर आप इसे एक लाख तीस हजार का लेते हो तब भी ये काफी ज्यादा प्रीमियम लगता है। और इवन ये काफी अटेंशन पाता है लोगों की अगर आप इसे यूज कर रहे हो, जब लोग देखते हैं तो ये लिटरली इलेवन इंच से ज़्यादा प्रीमियम लगता है, ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लगता है। अब इसके बारे में बात नहीं करता कोई, लेकिन लिटरली ये एक चीज़ है, ऐसा लगता है कि आप कोई बहुत ही प्रीमियम डिवाइस ले रहे हो एप्पल की तरफ से, क्योंकि इसकी स्क्रीन साइज काफ़ी बड़ा है और ओवरऑल ये डिवाइस काफ़ी बड़ा है, तो ये काफ़ी नोटिसेबल लगता है। जैसे कि अगर आप बात करें, अगर आप आईफोन फिफ्टीन ले रहे हैं, फिफ्टीन प्लस ले रहे हो, तो फिफ्टीन प्लस काफ़ी गजब का लगता है क्योंकि उसका साइज बड़ा है। सेम केस iPad में होता है, अगर आप इलेवन इंचेस ले रहे हो तो वो फिर भी थोड़ा छोटा लग सकता है, लेकिन थर्टीन इंचेस काफी प्रीमियम लगता है और काफी गजब का लगता है और इसे यूज करने में भी बहुत मजा आता है। और मैंने ये भी नोटिस किया है कि जो फोन थर्टीन है, अगर उस पर कोई हैवी टास्क करते हो तो वो कम हीट होता है एज कंपेयर टू इलेवन। अभी बहुत ज्यादा डिफरेंस तो नहीं है कि ऐसा नहीं है कि इलेवन बहुत ज्यादा हीट होएगा, ऐसा नहीं है, लेकिन फिर भी अगर मैं थर्टीन की बात करूं तो ये उससे थोड़ा कम गर्म होता है। अब वो शायद इसलिए होता है क्योंकि इसका साइज बहुत बड़ा है तो हीट डेसिपेशन के लिए काफी ज्यादा सरफेस मिल जाता है। अब ऐसा नहीं है कि इलेवन बहुत ज्यादा हीट होता है, मैं सिर्फ इन दोनों के कंपेरिजन में बता रहा हूं कि अगर आप इलेवन इंचेस की बात कर रहे हो तो वो थोड़ा सा ज्यादा हीट होता है। अगर मैं थर्टीन से कंपेयर करूं, थर्टीन कम हीट होता है। हो सकता है अगर आप इलेवन इंचेस में बहुत ज्यादा हैवी टास्क नहीं करोगे तो आप हल्की फुल्की जो हीटिंग होती है वो नोट भी नहीं करो, लेकिन जैसे मैं एडिटिंग करता हूं तो मैंने ये थोड़ी चीज ऑब्जर्व करी है। तो जैसे मैंने शुरुआत में बताया, अगर आप एक वीडियो एडिटर है या प्रोडक्टिविटी के लिए iPad लेना चाहते हो तो iPad थर्टीन इंचेस लीजिए, लेकिन अगर आप शौक लेना चाहते हो गेमिंग के लिए और आप एक स्टूडेंट हो, नोट टेकिंग वगैरह के लिए, तो मेरे हिसाब से इलेवन इंचेस आपका काम चला देगा और आपने तीस हजार बचा लीजिएगा। तो होप ये वीडियो कहीं ना कहीं हेल्पफुल लगे होगी। मैंने बहुत कम टाइम में बहुत कम तरीके से आपको बताने की कोशिश करी कि इन दोनों में से आपको कौन सा चूज कर लेना चाहिए और आपका मन बन चुका है कि कौन सा चूज करना है, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से जाकर खरीद लेना ताकि आपको बेस्ट मिल सके और मेरे चैनल प्रमोट हो सके। अब इन दोनों में से आप कोई भी चूज कर लोगे तो कोई भी गलती नहीं करोगे। ऐसा नहीं है कि अगर आप इलेवन इंचेस चूज कर लोगे तो आप एडिटिंग नहीं कर पाओगे, प्रोडक्टिविटी काम कर नहीं पाओगे, तो ऐसा कोई भी नहीं होगा। और वही अगर आप thirteen चूज कर लोगे तो ऐसा नहीं होगा कि आप गेमिंग नहीं कर पाओगे या पोर्टेबल नहीं है, ऐसी कोई भी मेजर दिक्कत नहीं है। थोड़े बहुत चेंजेस है, अब वो पर्सन टू पर्सन वेरी करता है और वो बजट के ऊपर भी डिपेंड करता है। तो आप इसमें अपने तीस हजार बचाकर कुछ और एसेसरीज में जैसे बोला इन्वेस्ट कर सकते हो। बाकी इस पे तीस हजार लगाना भी वर्थ है। और मेरे हिसाब से अगर आप रीसेल को भी कंसीडर करो तो इलेवन की थोड़ी बेटर रहेगी, क्योंकि महंगे आईपैड्स में इन्वेस्ट करना कोई कोई आदमी पसंद करता है और ज्यादातर लोग, मैंने देखा है काफी लोग मिनी को भी पसंद करते हैं। तो मुझे लगता है कि छोटे iPad ज्यादा बिकते हैं और छोटे iPad में लोगों को इंटरेस्ट ज्यादा है। एप्पल से रिलेटेड, iPad से रिलेटेड बहुत सारी वीडियो चैनल पे मौजूद है, तो एक बार चेक कर लेना। अगर आपका अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट में मुझे पूछ सकते हो, मेरे इंस्टाग्राम में मुझे डी एम कर सकते हो और वहां डी एम करोगे तो फॉलो भी कर लेना, क्योंकि यार मैं भी तो ग्रो करना चाहता हूँ। तो ये था आज की वीडियो में iPad के साइज का कंपेरिजन। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, इस तरह कंटेंट देखना आपको पसंद है तो इस वीडियो को लाइक करते जरूर जाना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नोटिफिकेशन बेल को तो ऑन कर ही देना ताकि जब भी मैं अच्छी वीडियो में डालूं आपको पता चल जाए। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then stay safe, bye bye.